दोस्तो, गुपता एंपायर के बाद पूरा भारत वर्ष फिर से छोटे-छोटे प्रदीशों में बन गया था, लेकिन इसके बावजूद एक ऐसा विराठ समराठ हुआ, जो पूरे उत्तर भारत में अपना सामराज्य कायम करने में सफल हो गया, और साथ ही साथ शिक्षा, स पायोजित किये गए, इस कारण उन्हें सकलोत तरा पतेशवरा यानि कि लौर्ड अव्द नौथ भी कह जाता है, ये समराठ कौन थे? दोस्तों, ये थे पुष्च भूतिवन्ष के महान शासक सिलादेत्या हर्ष वर्धन, जिनकी आज हम बात करेंगे, तो आईए शुरू प्लिटिकल हिस्ट्री से गुजर जाते हैं, और उनकी माता येशुमती सती हो जाती हैं, इस मुश्किल घड़ी में हर्ष वर्धन के मामा और चीफ मिनिस्टर भंडी, हर्ष वर्धन के बड़े भाई राज्य वर्धन को राज सिंहासन पर बैठने के लिए मना लेते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम थानेश्वर की जियोग्रफी समझ लेते हैं, थानेश्वर आज के हर्याना राज्य में लोकेटेड था, इसके इस्ट में कान्यकुज या कन्नौज था, जहां मुखारी वंश के ग्रह वर्धन का शासन था, वेस्ट में वल्लभी था, जहां मैत्रका वंश के जो देव गुपता के दोस्त है, इसके अलावा फारीस्ट में कामरूप यानि असाम में भासकर वर्मन का शासन था, थानेश्वर राज्य के इंफ्लूएंस को बढ़ाने के लिए हर्ष वर्धन के पिता प्रभाकर वर्धन, अपनी बेटी राज्य श्री की शादी ग्रह वर्मन के साथ करवा देते हैं। और देव गुपता को हराकर राज्य श्री को छुड़ा लेते हैं। राज्य वर्धन की अचानक हुई मृत्यू से हर्ष वर्धन बहुत छोटी उम्र में अकेले पड़ जाते हैं। पर भांडी मामा को पता था कि हर्ष वर्धन अपने भाईया से कहीं अधिक कुशल, पराकरमी और चतुर राजा बन सकते हैं। इसलिए भांडी मामा हर्ष वर्धन को ललकारते हुए कहते हैं कि ये वक्त आंसू बहाने का नहीं, बलकि शत्रूओं का खून बहाने का है। हर्ष वर्धन सबसे पहले अपनी बहन को विंध्या चल के जंगल में सती होने से रोक लेते हैं। और फिर शुरू होता है शिव भक्त हर्ष वर्धन की लड़ाई और जीत का सिलसिला। उनके एक लाख सैनिक और साथ हजार हाथी की विशाल सेना के सामने कोई राजा टिक नहीं पा रहा था। राज वर्धन को चल से मारने वाले शशांक भी हर्ष वर्धन की सेना को देखकर कन्नौज से पीछे हड़ जाते हैं। इसके बाद हर्श वर्धन कनौज को न केवल अपने राज में मर्ज कर लेते हैं, बलकि अपनी कैपिटल थानेशवर से कनौज शिफ्ट कर देते हैं। शशांक के चल का बदला लेने के लिए हर्श वर्धन भी शत्रंज की चाल चलते हैं। पहले वो कामरूप यानि आसाम के राजा भासकर वर्मन से एक मैत्री संधी कर लेते हैं, फिर गौड पर दो तरफा आक्रमन कर देते हैं। शशांक जैसे तैसे अपनी जान बचा कर कहीं दूर जंगल में भाग जाता है। कुछ सालों बाद उसकी मृत्यू हो जाती है और पूरा गौड सामराज्य हर्श वर्धन के आधीन हो जाता है। वेस्ट में वलभी के राजा और पुलकेशिन 2 के मित्र धुरुव सेना 2 को भी हार माननी ही पड़ती है। पर बफर स्टेट मेंटेन करने के लिए हर्श वर्धन वलभी को पूरी तरह एनेक्स करने के बजाए दुरुव सेना 2 को वापस गद्दी पर बैठा देते हैं। ये हर्श वर्धन की बड़ी जीत होने के साथ साथ उनकी बेहतरीन स्टेट क्राफ्ट का नमूना भी था। इस तरह इस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ, सब तरफ हर्श वर्धन अपना विजय पर्चम लहरा देते हैं। जिसके परिणाम स्वरूप उत्तर में हिमाले, दक्षन में नर्मदा, दक्षन पश्चिम में अरबसागर, दक्षन पूरब में बंगाल की खाड़ी और पूरब में ब्रह्म पुत्र घाठी तक उनका सामराज्य फैल जाता है। लड़ाई, जीत और सूजबूच से हर्श वर्धन, सकलोत्तरा पथेश्वर यानि लौड अफ़ नौद की ख्याती पा लेते हैं। उनके विजय रत को एक मात्र जटका नर्मदा पार करने पर चालुक के शासक पुलकेशन टू द्वारा लगता है, जिसका एविडेंस हमें आई होल इंस्क्रिप्शन में देखने को मिलता है। आईए जानते हैं इसके बारे में। आई होल इंस्क्रिप्शन हर्ष वर्धन और पुलकेशन टू के बीच हुई महान लडाई का वर्णन पुलकेशन टू के राजगवी रवी कृती द्वारा लिखे आई होल इंस्क्रिप्शन में देखा जा सकता है। आई होल इंस्क्रिप्शन्स संस्कृत लैंग्विज में होने के बावजूद कन्नड़ा स्क्रिप्ट में लिखा गया है इंस्क्रिप्शन के अनुसार पुलकेशन 2 ने हर्श वर्धन के अलावा कई और साउथ इंडियन किंग्स को भी हरा दिया था उन्होंने अपनी राजधानी आई होल से बदल कर बदामी कर दी थी इस इंस्क्रिप्शन में कालिदास का भी मैंशन है पुलकेशन 2 के बेहतरीन डिफेंस से हर्श वर्धन दक्षन पथ फतेह करने का इरादा छोड़ देते हैं और अपना सारा ध्यान उत्तर भारत को कंसॉलिडेट करने में लगा देते हैं आगे चलकर हर्श वर्धन 40 साल से भी ज्यादा रूल करते हैं पर लैक अफ पावफुल सक्सेसर, प्रयाग असेंबली के समय सारा खजाना खाली कर देने की प्रथा और declining trade and commerce के कारण हर्श वर्धन के बाद उनका empire टिक नहीं पाता और North India में फिर से instability आ जाती है दोस्तों हर्श वर्धन की सफलता में उनके efficient administration का बड़ा रोल था इसलिए आईए अब हम उनका administrative system देख लेते हैं administration under हर्षा हर्श वर्धन ने मौर्या और गुपता काल से inspiration लेकर कई administrative reforms किये यही कारण था कि वे लगभग 40 साल तक शासन कर पाए थे पर गुपताज के comparison में उनका administration ज्यादा decentralized और feudal element से भरा हुआ था राजगदी सम्हालने के बाद वो अपनी राजधानी थानेश्वर से बदल कर कन्योज कर देते हैं इससे कुछी सालों में कन्योज पूरे उत्तर भारत का ध्रुवतारा बन जाता है राजकवी बान भट्ट द्वारा लिखित राजधा खुद अपनी सेना के commander-in-chief भी होते थे हर्श वर्धन ने महराज अदिराज, परम भट्टरा का परम महिश्वरा जैसे title भी लिये थे वे एक उदार राजा थे और खुद पर्सनली प्रशासन की गतिविधियों पर नज़र रखते थे राजा को सलाह देने के लिए एक मंत्री परिशत भी होता था जिसको chief minister head करते थे अवंती नाम के अधिकारी war and peace department देखते थे सिंगनाद military head होते थे सकंद गुपता हाथी दस्ते के head होते थे और civil administration के प्रमुख को सामंत महराज बुलाया जाता था पूरे सामराज्य को प्रदेशों में बाटा गया था जिसे भुक्ती बोला जाता था भुक्ती का विभाजन विशयाज यानि जिलों में किया गया था गाउं प्रशासन की सबसे छोटी यूनिट हुआ करती थी लोगों पर minimum tax burden रखा गया था और good governance से administrative expenses को control किया गया था Land revenue जिसे भाग बोला जाता था सामराज्य का प्रमुख आय स्रोत था ये उबजगा one-sixth भाग होता था और फसल के रूप में ही दिया जाता था Sales tax और toll tax आय के अन्य स्रोत हुआ करते थे इसके अलावा छोटे-छोटे राजा और feudatries भी Emperor को tribute दिया करते थे Law and order अच्छा था परन्तु उसमें कुछ कमिया भी थी उधरन स्वरूब सफर के दौरान कई बार खुद हुइन सांग के साथ रॉबरी की घटना हुई थी बड़े अधिकारियों को पैसे के बदले जमीन दी जाती थी इसके कारण हर्श वर्धन काल में feudalism को बहुत बढ़ावा मिला Efficient Administration के अलावा हर्श वर्धन की सभलता का श्रे उनकी विशाल और प्रशिक्षित आर्मी को भी जाता है चलिए जानते हैं आमी हुइन सैंग के अनुसार उनकी सेना में साथ हजार हाथी पचास हजार घुरसवार और एक लाख थल सेना हुआ करती थी इतनी बड़ी सेना को मेंटीन करने के लिए हर्षवर्धन ने कई फ्यू डिट्रीज को लैंड ग्रांट्स दिये एड्मिनिस्ट्रेशन और आर्मी की खोबियां तो हमने देख ली पर सोशो एकनामिक कंडिशन पर डिसकशन किये बिना आज की चर्चा अधूरी रह जाएगी आईए पहले देखते हैं हर्षवर्धन एंपायर की सोशल लाइफ को सोशल लाइफ हर्षवर्धन के समय में वर्ण सिस्टम पूरी तरह से मौडिफाई हो गया था वर्ण सिस्टम के अंदर कास्ट सिस्टम इंपेरिकल रियालिटी बन गया था जन्म के आधार पर विभिन जातियों में सदस्यता मिलती थी और इसे जन्म के बाद बदला नहीं जा सकता था इंटरकास्ट डाइनिंग और मैरिज प्रोहिबिटिट था जिसके लिए कठोर दंड का प्रावधान था अंटचबिलिटी बड़ा रूप ले चुका था इस समय महिलाओं की स्थिती में गुपता काल जैसी ही गिरावट देखने को मिलती है सती प्रथा ने विराट रूप ले लिया था हर्श वर्धन अपनी माता यशुमती को तो नहीं पर किसी प्रकार अपनी बहन राज्यश्री को सती होने से बचा लेते हैं परन्तु उची जाती की महिलाओं के लिए नॉर्मल केसेज में ये पॉसिबल नहीं था परदा प्रथा की शुरुवात नहीं हुई थी पर महिलाओं के स्वतंत्र गूमने पर धेर सारे प्रतिबंद थे लेकिन पश्वों के साथ अच्छा व्यवहार करने का निर्देश स्वयम महराजा हर्ष वर्धन की तरफ से दिया गया था किसी भी जानवर को मारना बड़ा अपराद था लोकल पॉपिलेशन सिंपल एंड मॉरल लिविंग में विश्वास रखती थी सोसाइटी के बाद अब हम हर्ष वर्धन एंपायर की एकॉनमी पर भी चर्चा कर लेते हैं एकॉनमी अंडर हर्षा विमन की कंडिशन डिटीरियो रेट होने के साथ साथ हर्षा काल में ट्रेड एंड कॉमर्स में भी डिकलाइन हुआ था इस कारण से हर्ष वर्धन ने गुपताज के कंपैरिजन में बहुत कम कोईंस इशू किये पैसे की जगहे लैंड ग्रांट्स दिया जाता था जिससे हर्षा पीरियट में फ्यूडल एकॉनमी को बहुत बढ़ हवा मिला था एक्सकिवेशन में मिले कॉपर प्लेट्स इसकी गवाही देते हैं कनौज, प्रयाग यानि अलहबाद और बनारस हर्षा सामराज्य के बड़े शेहरों में गिने जाते थे Economic Prosperity के साथ साथ हर्षाकाल Religious Tolerance के लिए भी याद किया जाता था आई ये देखते हैं Religious Tolerance Hinduism, Buddhism और Genism हर्षाकाल में Popular Religions हुआ करते थे प्रयाग, जिसे आज प्रयाग राज कहा जाता है और बनारस, हिंदू धर्म के प्रमुख केंद्र हुआ करते थे वहीं महायान, बौध धर्म के सबसे बड़े सेक्ट के रूप में उभर कर आया था हर्षवर्धन मूलतह, शिवभक्त यानी शैवाय थे परन्तु, ह्यून सैंग के अनुसार, वो एक कन्विंस्ट महायान बुधिस्ट भी थे उन्होंने गंगा नदी के किनारे कई बुधिस्ट स्तूपा वनवाय थे कुछ अकाउंट्स के अनुसार, एक स्तूपा तो सौ फीट उजा था पर वे पूरी तरह से बुधिस्ट में कन्वर्ट हुए थे या नहीं, ये अभी भी डिबेट का विशय है समराट अशोका की तरह उन्होंने भी जीव हत्या पर प्रतिबंध लगा दिया था पूर और डेस्टिटूट के लिए मुफ्त खाने और दवायूं की व्यवस्था की गई थी इसके अलावा वे दिल खोल कर चैरिटी भी किया करते थे उनकी दान प्रवर्ती के सबसे बड़े प्रमाण प्रयाग असेंबली और कनौज असेंबली का आयोजन थे चलिए पहले जानते हैं प्रयाग असेंबली के बारे में प्रयाग Assembly अब हम कन्नौज Assembly के बारे में भी जान लेते हैं। कन्नौज Assembly हुएन साइंग ने हर्ष वर्धन के राज में लगभग आठ साल बिताय थे। हर्ष वर्धन हुएन साइंग से इतने प्रभावित हो गए थे कि उन्होंने उनके सम्मान में अलग से 643 एडी में कन्नौज Assembly का आयोजन कर धेर सारा दान दिया। इस Assembly का मुख्य उद्देश महायान बुद्धिजम को पॉपिलराइज करना था। कुछ Scholars का मानना है कि ये एक्स्ट्रीम दान प्रथा उनके एंपायर के डिकलाइन का इंपॉर्टेंट कारण बनी थी। दान पुन्य के अलावा हर्षवर्धन एक महान स्कॉलर भी थे। उनके रेन में लर्निंग और लिटरिचर में बहुत तरक्की हुई थी। पहले बात करते हैं लिटरिचर की। लिटरिचर। हर्षवर्धन खुद तीन संस्कृत प्लेज रतनावली, प्रियदर्शिका और नागनंद के ओथर थे। उनके समय की बान भट की रचनाएं आज भी फेमस हैं। बान भट हर्ष के राजकवी थे, जिन्होंने कादमबरी और हर्ष चरिता जैसी प्रसिद्ध पुस्तकें लिखी थी। हर्ष चरिता जहां हर्ष वर्धन की अर्ली लाइफ के बारे में बताता है, वहीं कादमबरी में दो प्रेमियों की ट्रैजिक लव स्टोरी डिस्क्राइब की गई है। ये थी लिटरिचर की बात, लेकिन लर्निंग के क्षेतर में नालंदा यूनिवेसिटी को कैसे भुलाया जा सकता है। नालंदा यूनिवेसिटी लिट्ररी प्रावेस के साथ साथ गुप्त काल में स्थापित नालंदा यूनिवेसिटी हर्ष वर्धन के समय में अपने पीक पर पहुँच गया था देश विदेश से हजारों स्टूडेंस यहां शिक्षा लेने आते थे हुएन सैंग भी यहां पर कुछ समय के लिए स्टूडेंट रहे थे नालंदा यूनिवेसिटी के इंपैक्ट को देखते हुए हर्ष वर्धन ने सौ गाउं की जमीन यूनिवेसिटी के मेंटेनिंस के लिए दान में दी थी 1202 AD में बख्तियार खलजी ने अपनी मिलिटरी एक्सपेडिशन में नालंदा यूनिवेसिटी को आग लगवा दी थी कहा जाता है कि यूनिवेसिटी लैब्रेरी में इतनी किताबें थी कि तीन महीने तक आग जलती रही बख्तियार खलजी ने कई बुधिस्ट मंक्स को भी मरवा दिया था जिससे भारत में बुधिसम को बहुत हानी हुई हर्षवर्धन की पॉपिलारिटी के साथ साथ उनको लेकर कुछ कंट्रौवसीज भी रही है आईए देखते हैं कंट्रौवसीज पहली कंट्रौवसी हर्षवर्धन के वर्ण को लेकर है कुछ हिस्टौरियन्स के अनुसार पुष्य भूती डाइनेस्टी वैश्य वर्ण से संबंध रखती थी परंतु कुछ दूसरे हिस्टौरियन्स उन्हें क्षत्रिय वर्ण का भी बताते हैं दूसरी controversy उन्हें लास्ट ग्रेट हिंदू एंपरर ऑफ इंडिया बोलने पर रही है। कुछ scholars का मानना है कि वे ना तो staunch हिंदू थे और नहीं उन्होंने पूरे भारत पर राज किया था। तो फिर उन्हें लास्ट ग्रेट हिंदू एंपरर ऑफ इंडिया कैसे कहा जा सकता उनकी ऑथोरटी नौर्थ इंडिया तक ही सी में थी, जिसमें कश्मीर शामिल नहीं था, और उनके बाद भी राजपूत, विजयनगर और मराथा जैसे कई ग्रेट हिंदू किंडम्स राइस हुए थे, पर इन सारी कंट्रोवसीज के बावजूद, हर्ष वर्धन अपने रिल